अगर आपके पास palak है ना तो बस उसे मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लीजिए। उसके बाद हरी मिर्च, लहसुन और अदरक डाल के उसे फिर से दोबारा ग्राइंड कर लीजिए। उसके बाद फिर एक कढ़ाई ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा ऑयल, उसके बाद उसमें डाल देना है जीरा। इसके बाद फिर हमें ऐड कर देना है प्याज और फिर जो हमने पेस्ट रेडी किया था वो ऐड कर देना है।
बस फिर
इसे पकने देना है और फिर इसमें ऐड कर देना है थोड़ी सी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक ही डाल नमक भी डाल देना है आपको इसी टाइम। और उसके बाद फिर इसमें ऐड कर देना है गरम मसाला और बस इसे फिर पकने देना है। और दूसरे साइड पे एक पैन लेना है, उसमें डालना है थोड़ा सा बटर और जो हमारे पनीर है ना, अगर आप चाहो तो छोटे छोटे पीसेस में कट करके भी थोड़ा सेलो फ्राई कर सकते हैं। मैंने ऐसे डायरेक्टली कर दिया है। बस उसके बाद उसे पनीर को रेडी कर लेना है। उसके बाद ये जो हमारा पेस्ट रेडी हो रहा है उसमें डाल देना है मलाई, फ्रेश क्रीम डाल दीजिए या फिर अगर आपके पास दूध की फ्रेश मलाई है वो ऐड कर दीजिए।
बस अब इस।
इसके पकने का वेट करना है और जब ये पक जाए तो जो पनीर के पीसेस, जो पनीर की स्लाइस है उसके पीसेस करके इसमें डाल देना है और ये सर्व कर देना है फ्रेश क्रीम के साथ।